तो आज की क्लास में हम शुरू करेंगे एनिमल टिश्यूज। काफ़ी अच्छा और इंटरेस्टिंग टॉपिक है एनिमल टिश्यूज का। इससे पहले PLANT TISSUE हम कंप्लीट किए और PLANT TISSUE में देखा कि पूरे प्लांट की बॉडी अलग-अलग टाइप के ग्रुप ऑफ सेल से बनी है। हमने देखा प्लांट में मेरिस्टेमेटिक टिश्यू था, परमानेंट टिश्यू था, कॉम्प्लेक्स टिश्यू था और EPITHELIAL TISSUE को भी मैंने डिस्कस किया जो आउटर मोस्ट लेयर बनाता है प्लांट के हर पार्ट की, चाहे वो रूट हो या स्टेम हो या लीव्स हो या फ्रूट हो या फ्लावर हो, वो आउटर मोस्ट लेयर बना रहा था एपिडर्मल टिश्यू। अब ऐसे ही हमको पढ़ना है एनिमल के बारे में। एनिमल की बॉडी जो होती है उस बॉडी में भी बहुत सारे ग्रुप ऑफ सेल देखने को मिलेंगे, अलग-अलग टिश्यूज़ देखने को मिलेंगे। देखिए, सेल जब ग्रुप बनाती हैं और एक स्पेशल काम करती हैं, पूरा ग्रुप मिलकर जब एक स्पेशल काम करने लगता है उसी को हमने टिश्यू बोला था। और एनिमल की बॉडी में तो बहुत सारे काम होते हैं, यहाँ तो टिश्यू भी ग्रुप बना लेते हैं और ऑर्गन बनाते हैं, ऑर्गन से पूरा सिस्टम बनता है और सिस्टम से हमारी बॉडी बनती है। तो जब कभी आप पूरे एनिमल की बॉडी को डिस्कस करें, एनिमल कोई भी हो, चाहे छोटा है या बड़ा है, तो उसकी एनिमल की बॉडी में मैक्सिमम केवल चार तरह के टिश्यू पाए जाते हैं। हम बोलेंगे केवल एनिमल चार तरह के टिश्यू से मिलके बना होता है जो अलग-अलग फंक्शन करते हैं। हमें इन्हीं चार अलग-अलग टिश्यूज को समझना है। तो अगर हम इनके नाम भी याद कर लेंगे तो हमारा काफ़ी काम कम हो जाएगा, हमको बहुत कुछ याद हो जाएगा और हमको एनिमल टिश्यू समझ में आने शुरू हो जाएंगे। तो कौन-कौन से चार तरह के टिश्यू हैं? नंबर वन अगर हम बात करेंगे तो रहेगा EPITHELIAL TISSUE। EPITHELIAL TISSUE सब नाम याद हो जाएंगे, चिंता मत करो, मैं आपको सब याद करा दूंगा। दूसरा जो टिश्यू रहेगा उसका नाम रहेगा कनेक्टिव टिश्यू। कनेक्टिव टिश्यू, ठीक है। और जो तीसरा हमारा एनिमल टिश्यू रहेगा वो रहेगा मस्कुलर टिश्यू। एक एक टिश्यू को हम पूरा डिटेल में पढ़ेंगे, समझेंगे और इनके अलग-अलग टाइप भी जानेंगे। तो ये हो गया आपका मस्कुलर टिश्यू। और चौथा और लास्ट जो आपका होगा वो होगा नर्वस टिश्यू।
नर्वस टिश्यू, ठीक है। अब EPITHELIAL TISSUE को हम अलग-अलग टाइप में बांटेंगे, इसके बारे में पढ़ेंगे, अलग-अलग एग्जाम्पल इनके बारे में हम समझेंगे। ऐसे ही कनेक्टिव टिश्यू के अलग-अलग टाइप हम देखेंगे, एक दो तीन ऐसे करके हम इसको पढ़ेंगे, कौन-कौन से एग्जाम्पल हैं इसमें, इनको सबको जानने का प्रयास करेंगे। मसल्स को भी डिवाइड करेंगे, मसल्स को हम तीन अलग-अलग पार्ट में बांटेंगे। और नर्वस टिश्यू में हम स्पेशल न्यूरॉन सेल का बना जो ग्रुप होता है उस सेल की स्ट्रक्चर को समझने का प्रयास करेंगे। तो अभी आपको केवल चार नाम याद करना है। एनिमल कोई भी हो की बॉडी में मैक्सिमम चार तरह के ही टिश्यू पाए जाते हैं, epithelial tissue, connective tissue, muscular tissue और नर्वस टिश्यू। चलिए तो शुरू करते हैं एक एक टिश्यू को। सबसे पहले हम बात करेंगे EPITHELIAL TISSUE, EPITHELIAL TISSUE, ठीक है। तो शुरू कर देना चाहिए। नंबर वन, आपको पूरा क्लियर हो जाएगा क्या होता है टिश्यू एनिमल में। EPITHELIAL TISSUE, ठीक है, ये पहला टिश्यू है एनिमल। तो हमने प्लांट में पढ़ा था epidermal tissue, epidermal tissue. Plant में तो एपिडर्मल नाम दिया गया था और एनिमल में इसी टिश्यू को हमने EPITHELIAL TISSUE बोल दिया है। एपिडर्मल क्या बना रहा था, जैसे लीव्स था तो लीव्स का जो आउटर मोस्ट कवरिंग बना रहा था, एक इस तरह से सेल सेल सेल, उसका आउटर एक छिलका बना रहा था। कोई भी जो सरफेस थी उसमें EPITHELIAL TISSUE था, लीफ में था, स्टेम में था, रूट में भी था, रूट में भी एक आउटर मोस्ट लेयर थी। तो जैसे प्लांट की बॉडी में हर एक पार्ट का outer most layer epidermal tissue बनाता है, ठीक ऐसे ही एनिमल की बॉडी में हर एक ऑर्गन, हर एक ऑर्गन का आउटर मोस्ट कवरिंग एक लेयर वो EPITHELIAL TISSUE बनाता है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल दूं, मान लीजिए आपका हार्ट, ये मान लीजिए आपका हार्ट हो गया, ठीक है, हार्ट मान लीजिए इतना बड़ा हो गया। तो इसके सबसे बाहर जो इसकी बाउंड्री बना रहा है, जो इसकी लाइनिंग बना रहा है, यहाँ पे कुछ इस टाइप की सेल हैं जो एक कंटिन्यूस एक लेयर बना रही हैं, इसका कवरिंग बना रही हैं, इसका एक आउटर मोस्ट लाइनिंग बना रही हैं। तो ये जो ग्रुप ऑफ सेल हैं जो किसी भी ऑर्गन की आउटर मोस्ट लाइनिंग बनाती हैं और इस ऑर्गन को सुरक्षित रखती हैं बाकी और दूसरे ऑर्गन से जो इसको सेपरेट बना के रखती हैं, इन लेयर को, इस ग्रुप ऑफ सेल को हम बोलते हैं epithelial tissue. So always it will make the outermost lining of each organ. मान लीजिए आपके अंदर फूड पाइप है, ये आपका फूड पाइप है। अब फूड पाइप तो मान लीजिए इस तरह का है, तो फूड पाइप का भी आउटर मोस्ट लेयर जो बनेगा, यहाँ पर भी सेल होंगी, सेल सेल सेल, वो भी कंटिन्यूअस सेल इस तरह से होंगी। तो ये जो आउटर मोस्ट लाइनिंग बनेगी सेल की, ये भी आपका EPITHELIAL TISSUE होगा। ये वाला जो साइड होगा वो EPITHELIAL TISSUE होगा, ठीक है। इसके अंदर भी खोखला पार्ट है, पाइप है ना, तो पाइप के अंदर भी क्या होगा, या अंदर की लाइनिंग में भी ये वाला भी आपका EPITHELIAL TISSUE होगा इधर भी। तो EPITHELIAL TISSUE हमेशा लाइनिंग बनाता है, आउटर मोस्ट पार्ट बनाता है किसी भी होलो ऑर्गन की, किसी भी सॉलिड ऑर्गन की। और अगर मान लीजिए आप बोलते हैं कि सर हमारी पूरी बॉडी अगर है, मान लीजिए ये आपकी पूरी बॉडी है, तो आपकी बॉडी में भी तो आउटर मोस्ट लाइनिंग बनी है, आपके कहीं ना कहीं स्किन के रूप में एक आउटर मोस्ट कवरिंग है, एक कंटिन्यूस लेयर है जिसे आप स्किन बोल रहे हैं। वो स्किन अपने आप में क्या है, वो अपने आप में EPITHELIAL TISSUE होता है। तो चाहे होलो ऑर्गन हो, चाहे सॉलिड ऑर्गन हो, चाहे कंप्लीट बॉडी ही क्यों ना हो, वो हमेशा जो बनता है, जैसे एक फ्रूट के अंदर छिलका होता है, जैसे मैंगो आपने खाया तो मैंगो का छिलका होता है, एक लीव्स के अंदर भी जैसे छिलका होता है, स्टेम की भी आउटर मोस्ट लाइनिंग होती है, ऐसे ही एनिमल की बॉडी का हर ऑर्गन उसके बाहर भी एक कंटिन्यूअस लेयर टाइप का होता है जो सेल से बनता है, और वो जो ग्रुप ऑफ सेल है जो लाइनिंग बनाता है, लाइनिंग मतलब आउटर मोस्ट कवरिंग जो बनाता है किसी भी ऑर्गन की, बॉडी की, वो ग्रुप ऑफ सेल आपका EPITHELIAL TISSUE कहलाएगा। ठीक है, आपका मान लीजिए किडनी है, ठीक है, ये किडनी है, तो किडनी की आउटर मोस्ट लेयर किससे बनी है, यहाँ पर भी क्या होगा, ये आपका EPITHELIAL TISSUE ही होगा। तो इन सेल की खासियत मैं आपको समझाता हूँ। सपोज यहाँ पर एक सेल है, ये वाली मैंने थोड़ी बड़ी बना दी, और ये दूसरी सेल है जो यहाँ पर है।
इन सेल के बीच में एक तो इंटरसेलुलर स्पेस बिल्कुल नहीं होगा, ये एकदम कंटिन्यूअस होंगी, एक दूसरे से चिपकी हुई होंगी, सबसे पहली बात। और दूसरी बात, इनकी तीन साइड तो मान लीजिए कवर है, इधर मान लीजिए ये आपका किडनी की दीवारें हैं, किडनी की दीवार काफ़ी मोटी है, तो ये जो आउटर मोस्ट सेल है, देखिए ये वाली सरफेस किसी सेल के संपर्क में है, ये वाली सरफेस किसी सेल के संपर्क में है, इधर वाली सेल किसी और के संपर्क में है, तीन साइड से ये लगातार दूसरी सेल से घिरी रहती है, लेकिन एक साइड इसकी ऐसी होती है जो दूसरी सेल से टच नहीं होती। One side will be always found open of this tissue, और इस टिश्यू की ये बहुत बड़ी खासियत है। ठीक है, अब देखिए ये वाली जो सरफेस है ये ओपन है, लेकिन इधर अंदर कोई दूसरी सेल होंगी, साइड में ये वाली सेल है, तो इसकी तीन साइड में तो कोई ना कोई सेल से ये टच होगी, लेकिन एक साइड ऐसी ज़रूर होगी जिससे वो दूसरी सेल से टच नहीं पाई जाएगी। यही इस टिश्यू की सबसे बड़ी खासियत है। और EPITHELIAL TISSUE की सेल जब भी एक लेयर बनाती है तो उनके बीच में इंटरसेलुलर स्पेस बिल्कुल नहीं होता। इस तरह से एक कवरिंग बनाती हैं, एक लेयर बनाती हैं, एक छिलका बनाती हैं इस तरह से। ठीक है, तो ये आपकी सेल और कंटिन्यूअस लेयर। इधर मान लीजिए कोई और सेल है, इधर कोई और सेल है, लेकिन ये साइड इनका ओपन पाया जाएगा। वन साइड इनकी ओपन होगी जो दूसरी सेल से टच नहीं होगी। इधर की सेल भी देखिए ये साइड ओपन रहेगी, इनकी देखिए ये वाली साइड ओपन रहेगी। तो मान लीजिए कोई भी जो लेयर है वो आउटर मोस्ट अगर बनाएगी तो एक साइड तो ओपन पाई जाएगी। अब मान लीजिए कोई ऑर्गन की दीवार इतनी मोटी है, इस ऑर्गन में अंदर कई तरह की सेल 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 भरी पड़ी हैं, कई तरह की सेल हैं। अब इसकी दीवार मान लीजिए इधर से ये एक इस तरह की सेल हो गई जो इसकी ये वाली आउटर मोस्ट लाइनिंग बना रही है, तो ये जो सेल हैं ये EPITHELIAL TISSUE कहलाएँगी। इधर की सेल हैं ये भी आपके EPITHELIAL TISSUE कहलाएँगी, क्योंकि इनकी ये साइड ओपन पाई जा रही है। और ये मान लीजिए कोई भी एक इस तरह का ऑर्गन है, ठीक है, ये, ये, ये मान लीजिए कोई भी एक ऑर्गन है इस तरह से, तो ये अंदर कोई और टिश्यू हो सकते हैं, लेकिन इनके सबसे बाहर वाला जो लेयर है वो हमेशा EPITHELIAL TISSUE ही होगा। ये आपको बिल्कुल दिमाग में रखना है।
जनरली जो आउटर मोस्ट लाइनिंग होती है सेल की, जो outer most covering protective layer बना रही है, वो सिंगल सेल थिकनेस वाली होती है। जैसे मान लीजिए ये मैंने एक सिंगल सेल थिक वाली एक लेयर बनाई, ये इस तरह से, ये मान लीजिए इस तरह से मैंने बना दी, तो ये सिंगल सेल थिकनेस वाली है। इधर हो सकता है आपके ऑर्गन की बाकी की सेल है जो ये इसका कवरिंग बना रही है, ये बाकी की सेल है। तो ये जो आउटर मोस्ट बना ये एपिथेलियल सेल है, ठीक है। अगर ये सिंगल सेल थिकनेस बहुत पतली बारीक लेयर के रूप में अगर पाई जा रही हैं तो इस EPITHELIAL TISSUE को एक नाम दिया गया है, अलग-अलग नाम अब मैं आपको समझा रहा हूं। इसको बोलते हैं सिंपल स्क्वेमस टिश्यू। इसको क्या बोलते हैं? Simple squamous tissue. तो सिंपल स्क्वेमस टिश्यू एक ऐसा EPITHELIAL TISSUE है जिसकी मोटाई केवल एक सेल मोटा वो लेयर, और जितनी पतली ये लेयर होगी उतना ही बाहर से अंदर और अंदर से बाहर डिफ्यूजन हो पाएगा। तो हमारी बॉडी में जहां-जहां डिफ्यूजन होता है वहां-वहां सिंपल स्क्वेमस टिश्यू पाया जाएगा। जैसे लंग्स की एल्वियोलाई अगर हैं जिसमें अंदर एयर भरी होती है, और जो ब्लड के पाइप हैं, ये मान लीजिए ब्लड के पाइप हैं जिनमें होके ब्लड का फ्लो हो रहा है, इसमें क्या ब्लड का फ्लो हो रहा है, ठीक है। तो इस ब्लड की जो कैपिलरी हैं, ये जो दीवारें हैं वो सिंगल सेल थिक वाली हैं, क्योंकि ये अगर सिंगल सेल थिक रहेंगी तो यहाँ डिफ्यूजन हो जाएगा। ठीक ऐसे ही लंग्स की एल्वियोलाई में भी ये सिंगल सेल EPITHELIAL TISSUE होगा, यही इसकी दीवारें बनाएगा। और ऑक्सीजन लंग्स से ब्लड में और ब्लड की कार्बन डाइऑक्साइड लंग्स में चली जाएगी और गैस एक्सचेंज होना आसान हो जाएगा। तो अगर कोई आपसे पूछे सिंपल स्क्वेमस टिश्यू कहाँ पाया जाता है, तो आंसर आएगा हमारी बॉडी में जहाँ जहाँ डिफ्यूजन होता है वहाँ सिंपल स्क्वेमस टिश्यू पाया जाता है और इसकी थिकनेस सिंगल सेल होती है, एक सेल मोटी लेयर केवल है, बहुत बारीक ये पतली मेम्ब्रेन के रूप में EPITHELIAL TISSUE पाया जाता है। लेकिन कुछ ऑर्गन में क्या होता है कि ये जो स्क्वेमस टिश्यू है जो फ्लैट सेल से बना है, ये काफ़ी मोटाई में पाया जाता है। मान लीजिए इस तरह की ये सेल है और ये सेल इसी तरह की काफ़ी थिक हो गई, एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक, ऐसे मान लीजिए लगी हैं, तो फिर इनको हम सिंपल स्क्वेमस नहीं बोलेंगे, इनको फिर दूसरा नाम देना पड़ेगा और इनको नाम देना पड़ेगा स्ट्रेटिफाइड।
Stratified epithelial tissue, stratified squamous tissue बोलेंगे इनको, स्ट्रेटिफाइड स्क्वेमस टिश्यू, ठीक है। और ये जो स्क्वेमस टिश्यू है, स्क्वेमस टिश्यू का जो भी सेल होगा वो इस तरह से फ्लैट सेल होगा, इस तरह से लंबाई में ये सेल पाई जाएंगी। अगर सेल की शेप एक फ्लैट सेल के जैसी है तब ही हम इसको स्क्वेमस बोलेंगे। अगर इस सेल की शेप कुछ और हो जाएगी तो फिर उसको स्क्वेमस टिश्यू नहीं बोलेंगे। अगर ये केवल एक सेल मोटी है तो सिंपल स्क्वेमस, अगर मल्टी लेयर है तो फिर ये स्ट्रेटिफाइड स्क्वेमस टिश्यू कहलाएगी। मुझे लग रहा है कि स्क्वेमस टिश्यू का फंक्शन समझ में आया होगा। अब इतनी मोटी लेयर बनाने की क्या ज़रूरत है? एक्चुअली प्रोटेक्शन करना होता है किसी ऑर्गन को, बाहर से अंदर कोई नहीं आना चाहिए, अंदर से बाहर कोई नहीं जाना चाहिए। मान लीजिए ये सरफेस इसकी ओपन है, ये वाली, हाँ, और इधर आपके बॉडी के ऑर्गन है, बाकी की सेल है, तो बाहर से अंदर अब कुछ नहीं आ सकता और अंदर से बाहर भी कुछ नहीं जा सकता। तो ये जो एक इतनी मोटी लेयर बन गई, ये आपके स्ट्रेटिफाइड कहलाएगी। एक पैटर्न के अंदर ये सेल एक के ऊपर एक जमी रहती है और काफ़ी थिक लेयर बनाती है। जैसे हमारी स्किन के अंदर अगर हम बात करें तो हमारी स्किन ऐसी ही होती है, फ्लैट सेल से बनी मल्टी लेयर वाली EPITHELIAL TISSUE, ये हमारी स्किन में पाया जाता है। इसका एग्जाम्पल मैंने लंग्स एल्वियोलाई बताया, लंग्स की एल्वियोलाई और हमारा ब्लड कैपिलरी, ब्लड का जो पाइप होता है जो डिफ्यूजन करता है उसे बोलते हैं ब्लड कैपिलरी, वहाँ पर ये टिश्यू पाया जाता है। स्किन के अंदर ये वाला टिश्यू पाया जाता है। हाँ, ये कौन सा टिश्यू है? Stratified squamous tissue. Skin के अलावा और कहाँ मिलता है? ये हमारे माउथ कैविटी में, ओरल कैविटी। मुंह आप थोड़ा खोल के देखेंगे तो अंदर ही अंदर जो एक लेयर है, एक फ्लैट सेल से बनी ओरल कैविटी, उसके अंदर भी इसी की लेयर पाई जाती है। हमारे ईसोफेगस में भी इसी की लेयर पाई जाती है। ईसोफेगस फूड पाइप का एक हिस्सा है जो ओरल कैविटी के बाद में शुरू होता है। तो stratified squamous tissue is a group of flat cell which are found to protect something, to protect any organ.
कई बार ये अगर सिंगल लेयर है तो सिंपल कहलाएगा, अगर मल्टी लेयर है तो स्ट्रेटिफाइड स्क्वेमस टिश्यू कहलाएगा। तो मुझे लग रहा है कि स्क्वेमस टिश्यू आपको समझ में आ गया होगा। फ्लैट सेल से बना है, बीच में कोई इंटरसेलुलर स्पेस नहीं है, कंटिन्यूअस लेयर है और EPITHELIAL TISSUE की वन साइड हमेशा ओपन पाई जाती है जो दूसरी सेल से टच नहीं होती है। और भी EPITHELIAL TISSUE हैं, मैंने आपको दो करा दिए। अब तीसरे टिश्यू की हम बात करते हैं जिसे हम बोलते हैं कोलमनर टिश्यू। उसे क्या बोलेंगे? Columnar tissue, columnar epithelial tissue, columnar epithelial tissue. Epithelial तो है, आउटर मोस्ट लाइनिंग तो बनाएगा, लेकिन ये फ्लैट सेल से मिलके नहीं बना, बल्कि कॉलम जैसी, रॉड जैसी लंबी लंबी सेलों से मिलके बना है। जैसे ये कोई एक ऑर्गन है, ठीक है। अब इस ऑर्गन में जो EPITHELIAL TISSUE है वो इस तरह की लंबी लंबी सेलों से मिलके बना है। ये एक सेल हो गई, ये एक दूसरी सेल हो गई, ये एक तीसरी सेल हो गई। अगर इस तरह से लंबी लंबी सेलों से मिलके बना है तो ये टिश्यू आपका कहलाएगा columnar epithelial tissue. Column, column आप सुनते हैं, कॉलम मकान में बनते हैं पिलर जैसे, हम बोलेंगे पिलर लाइक सेल से बना, पिलर लाइक सेल से बना आउटर मोस्ट कवरिंग बनाने वाला जो टिश्यू है वो कोलमनर EPITHELIAL TISSUE कहलाता है। ठीक है, तो ये इस टाइप के टिश्यू कहाँ पाए जाते हैं? इस टाइप के टिश्यू हमारी इंटेस्टाइन में पाए जाते हैं, क्योंकि ये जो सेल हैं वो फूड को एब्जॉर्ब करने में और कुछ डाइजेस्टिव एंजाइम सीक्रेट करने में यूजफुल होती हैं। इनका मेन काम होता है absorption and secretion, absorption and secretion. ये सेल ऐसा कर सकती है, सीक्रेशन। एब्जॉर्प्शन क्या होता है? मान लीजिए इधर होके फूड जा रहा है, इधर होके कौन जा रहा है? फूड जा रहा है, तो फूड को ये एब्जॉर्ब कर सकती हैं, फूड को एब्जॉर्ब करेंगी और अंदर ऑर्गन तक पहुंचा देंगी, एब्जॉर्प्शन कर सकती है। सीक्रेशन, कई बार ये क्या, ये सेल क्या करती हैं, चिपचिपा चिपचिपा सा फ्लूइड बाहर सीक्रेट करती हैं और उसमें कोई भी चीज़ मूव करके आसानी से जा सकती है। तो पिलर जैसी शेप की अगर EPITHELIAL TISSUE बना है इस तरह से पिलर जैसी सेल का, तो ये आपका कोलमनर EPITHELIAL TISSUE कहलाएगा। ये एब्जॉर्ब भी कर सकता है और ये कुछ न कुछ सीक्रेट करता रहता है, चिपचिपा सा फ्लूइड या डाइजेस्टिव एंजाइम इंटेस्टाइन के अंदर ये पाया जाता है, हमारे फूड पाइप के अंदर इंटेस्टाइन जो पार्ट है वहाँ पे पाया जाता है।
ठीक है, ये कॉलमनर EPITHELIAL TISSUE हो गया। अब जो चौथा है वो बिल्कुल कॉलमनर जैसा ही है, कॉलमनर ही है। मान लीजिए ये ऑर्गन है और यहाँ पर ये कॉलम जैसी शेप वाली सेल लगी है, आउटर मोस्ट कवरिंग बना रही है कॉलम जैसी। है, होने को तो ये कॉलमनर EPITHELIAL TISSUE है, लेकिन अगर इनकी ओपन सरफेस पर, ये, ये सरफेस ओपन है, अगर इस पे छोटे-छोटे बाल जैसे कुछ स्ट्रक्चर लगी है जिनको हम सीलिया बोलते हैं, हेयर लाइक स्ट्रक्चर को क्या बोलते हैं? सीलिया। हेयर लाइक स्ट्रक्चर, छोटे-छोटे बाल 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 से लगे हैं, तो ये फिर आपके कहलाएगी ciliated, ciliated epithelial, ciliated columnar, ciliated columnar epithelial tissue कहलाएगा। EPITHELIAL TISSUE columnar TISSUE तो है, कॉलमनर है, एपिथेलियल भी है, लेकिन इस पे चूंकि सीलिया लगे हैं इसलिए इसको नाम दे दिया सिलिएटेड कॉलमनर EPITHELIAL TISSUE। ये भी सीक्रेशन और एब्जॉर्प्शन करेगा, सीक्रेशन एब्जॉर्प्शन करेगा, लेकिन अगर यहाँ पर कोई मॉलिक्यूल है, कोई म्यूकस है, कोई डस्ट पार्टिकल है, तो ये सीलिया हिल हिल कर उनको एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में धकेलने का काम करते हैं ताकि यहाँ की साफ सफाई होती रहे। जैसे हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट जो सांस नली होती है उनमें कोई डस्ट नहीं जाना चाहिए, अगर डस्ट जाएगा तो ये सीलिया उसको बाहर कर देंगे। तो आप रेस्पिरेटरी जो ट्रैक्ट होती हैं, रेस्पिरेशन करने के लिए जो नली होती हैं, उनके अंदर अगर कोई पूछे कि सिलिएटेड कॉलमनर TISSUE कहाँ पाया जाता है, तो आंसर आएगा ये हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में पाया जाता है। ठीक है, और फैलोपियन ट्यूब के अंदर भी पाया जाता है। फीमेल के अंदर फैलोपियन ट्यूब होती है, वहाँ पर भी यही टिश्यू पाया जाता है। तो कहीं ना कहीं मैंने आपको चार तरह का EPITHELIAL TISSUE पढ़ाया। एक पांचवें टाइप का भी टिश्यू होता है, वो भी आप थोड़ा देख लीजिए, वो भी एपिथेलियल होता है। ऑर्गन तो यही है, लेकिन इसमें जो सेल हैं वो क्यूब जैसी हैं, क्यूब के जैसे। इस तरह से अगर सेल एक के साथ एक जुड़ी हैं और आउटर मोस्ट लाइनिंग बना रही हैं, तो एक क्यूब जैसी शेप की अगर सेल EPITHELIAL TISSUE बनाती हैं तो इस EPITHELIAL TISSUE को हम बोलते हैं cuboidal epithelial tissue. Cuboidal epithelial tissue इसको बोलेंगे। ठीक है, ये क्यूबॉइडल सेल से बना है।
तो ये आपका क्यूबॉइडल हो गया। क्यूबॉइडल सेल पे कभी सीलिया नहीं होते, वो कोलमनर पे ही होते हैं, क्यूबॉइडल पे जनरली नहीं होते। और ये भी अपनी इस ओपन सरफेस से सीक्रेशन और एब्जॉर्प्शन कर सकते हैं। साथ ही ये थोड़ी मोटी सेल होती है, इसलिए थोड़ा सा मैकेनिकल स्ट्रेंथ प्रोवाइड करते हैं, वो जिस ऑर्गन के पास से होते हैं उसको थोड़ा मजबूती मिलती है। और कई बार ये इतना सीक्रेशन करते हैं कि वो चिपचिपा सा फ्लूइड हमारे लिए काफ़ी यूजफुल हो जाता है। जैसे ये अभी था, अब ये क्या है, कई बार इस तरह से फोल्ड कर लेता है, ये इस तरह से फोल्ड करके और ऐसे हो गया, ठीक है। अब इसके अंदर ये EPITHELIAL TISSUE लगा है, कौन सा वाला, क्यूबॉइडल टाइप का, ये क्यूबॉइडल EPITHELIAL TISSUE लगा है। क्यूब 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 मैंने बना दी। अब क्यूब क्या हो गया, नीचे जाके इस तरह से एक पिट बना लिया, एक गड्ढा सा बना लिया, ये क्यूबॉइडल टिश्यू। और इस क्यूबॉइडल टिश्यू ने चिपचिपा चिपचिपा सा फ्लूइड बना दिया, यहाँ पे बहुत सारा फ्लूइड इकट्ठा हो गया। अब ये, ये, ये जो फ्लूइड इकट्ठा हुआ है उसे एक नली से ये किसी भी जगह जाके डाल सकता है, ड्रॉप कर सकता है। और ये जो टिश्यू है वो एक ग्लैंड बना चुका है। ग्लैंड जैसे सलाइवरी ग्लैंड होता है तो उसमें से सलाइवा निकलता है। अगर ये लीवर का ग्लैंड है तो बाइल जूस निकालेगा, पेंक्रियाज का है तो पेंक्रियाटिक जूस बनाएगा। कुल मिला के अगर क्यूबॉइडल टिश्यू फोल्डिंग करके एक ग्लैंड बना ले, इस तरह से ग्लैंड बना ले और ग्लैंड के अंदर अगर सीक्रेशन इकट्ठा हो जाए जिसे वो कहीं पे भी ड्रॉप करे, जैसे सलाइवा, सलाइवरी ग्लैंड में ऐसा होता है, हाँ, लार निकलती है हमारी, तो वो लार कहाँ से आती है, यहाँ पे जो EPITHELIAL TISSUE है उसी ने तो ये बनाया और वही इकट्ठा हो गया, वही निकल रहा है। तो ये जब ग्लैंड बना लेता है तो इसी को हम बोलते हैं ग्लैंडुलर टिश्यू। इसको क्या बोलते हैं, ग्लैंडुलर टिश्यू इसको कहने लगते हैं, ठीक है। अब एक बार दोबारा रिपीट करते हैं सभी को। ग्लैंडुलर टिश्यू का एग्जाम्पल हो जाएगा जैसे कि सैलाइवरी ग्लैंड हो जाएगा। सैलाइवरी ग्लैंड ग्लैंडुलर टिश्यू से बनी है, वहां पर क्यूबॉइडल सेल पाई जाती है। क्यूबॉइडल सेल जब, अ, ग्लैंड नहीं बनाती तो किडनी के अंदर देखने को मिलती हैं। किडनी के अंदर ये इसी टाइप की सेल होती है, ये भी सीक्रेशन एब्जॉर्प्शन में मदद करती है। तो आप इनको एक एक करके पढ़िएगा तो काफ़ी इंटरेस्टिंग है, समझ में आएगा। EPITHELIAL TISSUE में तीन तरह की शेप हो गई। अगर हम कंप्लीट EPITHELIAL TISSUE की बात करें, EPITHELIAL TISSUE की, तो शेप के आधार पे तीन तरह का हो गया, on the basis of shape. एक शेप हो गई कि फ्लैट सेल है, एक सेल हो गई कि वो कॉलम के जैसे हैं, कॉलम के जैसे हैं, ठीक है, और तीसरी हो गई कि वो क्यूब के जैसी हैं। तो तीन तरह की शेप है। अगर वो सिंगल लेयर वाली फ्लैट सेल है, अगर सिंगल लेयर बनाई तो वो हो गई simple squamous tissue, simple squamous tissue हो गया। अगर मल्टी लेयर हो गया, अगर मल्टी लेयर हो गया तो वो हो गया स्ट्रेटिफाइड, स्ट्रेटिफाइड स्क्वेमस टिश्यू, ठीक है। कॉलम के जैसी है, अगर वो बिना सीलिया वाली है तो सीधा बोलेंगे कोलमनर टिश्यू, और अगर उस पे सीलिया लगे हैं तो हो जाएगा सीलिएटेड कोलमनर टिश्यू, ठीक है। अगर क्यूब के जैसी है तो हो जाएगा क्यूबॉइडल टिश्यू, क्यूबॉइडल टिश्यू। और क्यूबॉइडल टिश्यू ने अगर ग्लैंड बना दिया तो हो जाएगा ग्लैंडुलर टिश्यू। चाहे सेल की शेप कोई भी हो, चाहे वो कुछ भी काम करे, लेकिन एक खासियत इन सब की है कि इन सेल की एक सरफेस हमेशा ओपन पाई जाएगी और ये किसी भी ऑर्गन का कोई ना कोई आउटर मोस्ट पार्ट बनाते हैं। सबसे बाहर का कवरिंग, सबसे बाहर का छिलका ये बनाते हैं। इसका काम हो जाएगा डिफ्यूजन करना, इसका काम हो जाएगा प्रोटेक्शन करना, कोलमनर टिश्यू का काम हो जाएगा एब्जॉर्प्शन एंड सीक्रेशन करना। सीलिएटेड अगर है तो एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में किसी मॉलिक्यूल को मूव कराएंगे सीलिया। क्यूबॉइडल प्रोटेक्शन करता है, थिक रिजिड एक लेयर बनाता है, और ग्लैंडुलर लगातार सीक्रेशन करती है, कोई ना कोई केमिकल का, कोई ना कोई मटेरियल का सीक्रेशन ये करती हैं, ग्लैंड बनाती हैं। हमारी बॉडी में बहुत सारी ग्लैंड होती हैं, सलाइवरी ग्लैंड है, डाइजेस्टिव ग्लैंड है, हाँ, और हमारे ऑयल ग्लैंड है, स्वेट ग्लैंड है, पसीना निकलता है। तो इस तरह से EPITHELIAL TISSUE की कहानी ख़त्म होती है। कल की क्लास में हम बात करेंगे कनेक्टिव टिश्यू। कल भी क्लास।